कि सुप्रभाद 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 तो आज का हमारा दिन मंगल में हो और आप सबका भी हो और हम हादिर हैं आज तारीक है हमारी तारीक है और हम बाहर आ चुके हैं हमने ब्रश कर लिए अभी पर छोटे बाई के पास उनके घर अपनी भावी के साथ भूब रही हैं मैं हम अबसे हम बाद भी नहीं कर रही है इतको दिन से व किन कीतीक पास समय नहीं हैं कि अपने भईया भावी के साथ लगी हुई है लिफ्ट नहीं मार रहें हैं को यह देखिए अपना दूसरा बढ़ बहा जी का बेटा वब्रश करने मिलें हो कहरा हमको टूशन जाना है तो यह हमारे घर का ब्रह्मन हो रहा है ते तबितकराब दीन है क्या हुआ अभी ठीक है ओके तो यह गएंग पर टूशन टुड़े वेरी गुड़ कि विभी चिंग क्या कहा है आप आप तो यह अव्या लेटीनि मारें इस अधिया के पास आगी अपने जोटे बाले लिटीनि आरिया है बोले चिल गल में चिल गल हुआ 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 ह वहुत click कि अब संख्राइ़ का जाओ है अब टुल के वाला हुआ तैक्स केज mix बयार भूटे वालगा रूट के टुड गुड है वह आज अब यह कितने गीओ वाला हुआ हशंक ये वाला हुआ हर्णां पश्खकी वालाहां एक ट्र clic तरंजव्यव लगा कि ए यह लगा कि ए यह बाध एे कि हो इसान दिख Va अऩदो निकल जय ला थे Before learning अब आपको इसको लंगाना ऊब इसमें लगा दो को सिø यह लग गई ब्रग इद है यह बाध रह लेवाऑ के शिफकर यह लेख लिख रह लगा आरहाया गर यहाया बाला यहाया है यहाया हूसके यहार वे नियर्प्दाइ चिक शचर्फिए जाओदिक पीर टाव। इसको को तैया ए सि को ढोलता है यह आथ बहुत जाओध बई क्रिस्माम मेटक जाओवट एका लारती है यह आपका वह का। शल्लिट्री अभी तो आठ बजे है, ठीक है, अराम से आ, पड़ाई रिखाई करके, तेखो ये इन्होंने हमारे पूरी फैमिली की, जब शादी ही थी, एक बच्ची की, तो उसके इन्होंने फोटो अगा रखिए, कितनी मस्त फोटो है, यार देखो, सारे घर के लोग इसमें कवड़े है सब लोग कवड़ें इसमें, देखो, मज़ा आया है, यह देखो, यह फोटो हमारी कितनी मस्त कवड़े है, सब लोग इसमें कवड़े है, सब लोग, घर की मालिक हमारे जो है, वो ये वाले है, इस समय यहाँ पे, घर की मालकिन जो है, वो इधर इस समय है, यहाँ पे, जिन अगर बालकनी और इस बालकनी के इधर से तो इन्होंने रखा बत्रों वाला धोने वाला और इनके प्लांट लगा रखें नीचे भी और उपर वी यह प्लांट देखो आप इनने कितने अच्छे में चैन किये देखो यार सारे प्लांट्स ननके मस्त में नगीन al इं से चलचा करेंगे VO कैसे result शुख मेंटेन के अनुन किया थो वह आपको दिखाएँगे दिखें की वालकुनी पूरी पड़ी प्लांट्सखी है शुर्णिये सारे प्लांटों ऑटी संदेखाईगा इह नंसी। तुलसी हो एक हॉत है शोडो ह्याचसBack नहीं धो लगाया है और शाटल्चारई करेंगी यह ने प्रॉंच से बढ़ा लगा रक्या भीजश म४ुट आरे यार यह देखो उरे वेरी गुड़ी यार इता को चिडिया रखी है ओव बरी गुड़ यार अधो नहीं ओ बज़ देख के वह व्गड़ गुड़ गुड़ ऑउड़ यह बड़ा अच्छा है यहां भी यह तोतीन चिडिया कि इमको देखते ही चलिए आजाती कर दिखे लिए पटरफाइज दिखा दी अरे वा यार मज़ा आ गया तो अभी फूट का सेवन हो रहा है तो हमने सुझा पहले फूट खा ले हो कि खाना खाने के बाद फूट नि खाना चाहिए फूट हमेशा पहले चाहिए तो यह हमारा क चाहिए पूट हमने केला खा लिया है सेव खा लिया हमारा यह बबु गोशा कट रहा है और यह खा रहे हैं और मैडम जी देखे ज़्राइशाब अब हसीना मान जाएगी एक इधर बैठी है फूट पीन आफ दी हाउस यह देखिए नहादो के त्याव के फिस्स क्लास तो बीज्डंट थे अंटरे में अच्छा आती है इस घर में इस फार्ट बैडरूम है थो आप यहां पर यहां बोल देख रहे हैं कि यह खोल ऐसे नहीं है इसके अंदर चिडिया स्पैरो रहती है यह देखिए यह यहां पर यहां से आंतर गुज जाती है कि यहां दिन भर यह घूमती रहती है और इनके लिए पानी प्रग दिया है इनोंने आपर और इस कि यहां पर भी लोग बैखर में आपने बोल्या बिस्तर भी अधा इदा बोलना नहीं चाहिए दा पर इंबर सेशन बनाया हुए आप संगर इती आती है आज वाज़े से अच्छा संग्रान है ना संग्रान का मतलब जो हमारा अच्छा हार काली दो गड़ीथा य दो पर जो खत्रा भार अदर नहीं आज़े है ले बारोओ हो काल जा रिष्यू को भीड़ुवारा इस से र स्भीड़ लाई के अंतर मुरुष्यू को मतलु पार ta ब्था ले शले में आन स्थर Food जाख दो गड़वार हुआ हुआ हैं एठ ट जब अच्छा एक अच्छी राई गया बावा बगाद दर्शन तो मौस्ट रहे है अजली से अच्छा पास है हरके अच्छा गंपे में आरू कहीं द्राइब घर के पहुच जाते है ज़िए और वह से भी आज संग्रान है ना संग्रान का मलत क्या हुआ तो आना मदलब है कि आज नवा महिना चड़ जाए है मतलब सावन इस फिनिश तोड़े और तोड़े दर न्यू मान्थ है स्टार्ट इजिस कॉल भादों आज से भादों चलू हो गया अब आपको दिखाते हैं मम्मी का ढवा 24-7 मम्मी का ढवा चलता है अब हम मिलते हैं आपको वी अपना मॉइल से करना पड़ा इसलिए हम अपना मॉइल और लैप्टॉप साथ लेके चल रहे हैं उसमें लोडिंग हो रही है क्योंकि आज मैं अपना लोड नहीं कर पाया तो यह लोड करने के लिए हम करना पड़ा तो यह भी हम अपना लैप्टॉप और मॉबाइल साथ लेके चल रहे हैं और उससे फिर वह अपना चार्ज होता रहेगा गाड़ी हमारी पूरी टैक्ड है इस समय अभी हम घर से निकले हैं और देखे दर्शन हो क्या आते हैं अच्छे अच्छे कर क्या है आप लोग आशीर बात चाहिए और बाकी हमारे देखिए हमारे जिस्ते कहते हैं हमारे क्या बोले राजा साब यह हमारे किंग है जो में लेके जा रहे हैं हमारे होस्ट है और होस्ट के बच्चे दोनों एक बड़ा वला एक छोटा वला और बेगं साहबा जो है वह अपने 1225 किल मेटर है यह जवलपूर जाती है 270 किल मेटर और इसी पर निकाल है अचा यह क्या नदी है कना नदी आगे देखो यह उसको पर ट्रेन बीचली जा रही है का नदी में फ्लो बहुत है यह अरपानी का देखो है न करहान नदी के बाद में यह कर शेहर आ गया हम करान तो रहे हो नि इनका वरोसा नहीं है यह गलती करिया हमारी बेवी शिंग मैं एक्सप्रस हईवे आप आप हमारा पहस पुर्ट है राम टेख के लिए यही रोड जो है थे जाती है जब लो भूझारी सवय एवारा नसी साथ-स-पांच अरे वाह यूंशे पहाली दिख रही है तो वहीं पहमें जाना है और अब और मदी आपको छार दिखाने बाद है यहां से ले ने राइड तरन आपको धीरोड सीदी राम टेक्र से 6 किलोमेटर तुमसर 70-60 किलोमेटर और इधर ही पड़ेगा रायपूर भी 320 किलोमेटर और यह यह है वह मंदिर जहां आपने उपर जाना है अब फोड़ा पहाड़ी के उपर है और हाँ चड़ना पड़ेगा आपको मस्त मंदिर नेकिए यहां से हमने कट ले लिया और मंदिर का दवार है जिसका नाम रखा इंदन श्री लक्ष् hanya दौरा ,पर और की जब आए तो त्यारी करके आइए कि शालीज़ पार्किंग लगेगे आपकी यहां पर और आ आगे गा यहां लगानी पड़ेगी यह हचा है आप इन को घुमाने ले हैं, किसा से आ मत पार देखिन कर एकक सर्गारा ये तुरिस्ट वह आई हुए बहर से जुए हुएने के इन prometen, ॉलीफ , रहे हैं प्रांगर difference यह प्रांद मंदिर घूम्पें यहां प्रेखी चानी पड़ है कि हैब लोग चले आ रहे हैं सीड़ियां चड़कर के नीचे से उपर देखें यह रस्ता जो है आपको दिख रहा है यह सीडियां ऐह यह नीचे सीडियां आउपर ट्रेकिंग वारा रस्ता हो गया कितना बड़ा प्रांगण है यह कितना लंबा प्रांगण है देखिए हम अंदर आ गए हैं उस गेट से और यह मंदर का हमको और फिर प्रांगण मिला जूत उतारने के लिए हमको यहां कहा जा रहा है तो हम जूते अपने यहां उतार देते हैं अब इसके अंदर से हम फिर आ फिर भी साफसुत्रा है एक लिस्ट साफसुत्रा रखाएं होने वह अलग बात है कि यह दर्शन करते हैं भग्मान जी के कि अधिया अधिया है यह मंदिर जाहनमान जी की कि अधिया है यहां पत्थर यहनोंने काट काट के बनाया है देखिए पत्थर को काट के बनाया है यह इनका भव्य पूरा मंदिर यहीं पर स्थित है सी के अंदर जो भी हम दर्शन करके आए हैं और मंद्र के परिसर है यह पूरा स्टोन का काम देखिए इनका पुराने जमाने का यहां इसका दूसरा वाला मंदिर है यह राम चंद्र स्वामी जी का मंदिर है और यह अंदर जाने का स्थार यहां से है यहां से अंदर जा सकते हैं आप मंदिर के दर्शनाब कर सकते हैं यहां से अंदर हमने पूछा उनसे कि यह राम जी की जो मूर्ति दिख रहे हैं हमको अंदर यह काली क्यों है तो उधाने कहा कि यह पत्थर ही काला है जो स्वामी जी बता रहा है तो राम जी की अब दिखी यहां पर राम जी के मंदिर में किस तरह से इनों अपना रंग जमाया हुआ है एक दो नहीं पूरे पता निकितने भढ़े पड़े हैं यह देखिए हम वापस जा रहे हैं इसदार से पार मंदिर कितना खुफशुत लग लगता है यहां से आपको ऊपर का व्यूद दिखा रहे हैं ऊपर कर व्यूद कितना जानदार देखिए कितना जानदार भी वह देखिए उपर का कि खाली आजाए नारियल और सो गुड़ फॉर हेल्थ तो भी आर गूइंग फॉर नारियल यहां पर बच्चे आ गए है और इसको फोड़ लिया यह पानी भी है जल बच्चे लोग पी लेंगे सब लोग मिलके और नारियल को भी हम हुआ है कि पॉर लोग मिलके लोग दो लेंगे लो खॉआ अप्टोर लोग दो आरियो को भी है और बच्चे लोग मुड़ तो आप लोग जो लोग